ऑलराइट फ्रेंड्स, तो वेलकम बैक। इस वीडियो में हम लोग कुछ नया देखने वाले हैं जो कि है प्री पॉपुलेटेड फील्ड्स। आइए देखते हैं कि वो होता क्या है और इसकी हमको ज़रूरत क्यों है, इसके बारे में बताता हूँ। तो जो ये चीज़ है ये आपको शायद शायद ना भी पता हो, क्योंकि ये चीज़ कई बार इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे डेवलपमेंट के केस में। तो अगर आप रियल लाइफ में कोई किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो तो वो बोलेगा कि भाई ऐसा काम करके मेरे को आप दो। वो क्या है कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे कैटेगरीज में गए आप, तो कैटेगरीज में ऐड कैटेगरीज आपने करी। मान लो कोई कैटेगरी आपको ऐड करनी है, लेटेस्ट से कौन सी कैटेगरी करनी है, मशीन मशीनरी मैं ऐड करना चाहता हूँ, तो इसका स्लग भी मेरे को क्या करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा। मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि जैसी कैटेगरी नेम लिखूँ उसी के साथ साथ ये इसका स्लग भी अपने आप ही जो है वो डिफाइन होता है। स्लग का मतलब आपको पता ही क्या होता है, स्लग का मतलब बेसिकली वो यूआरएल होता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल है, आपको चलना है अपने, क्योंकि आप कैटेगरीज में काम कर रहे हो तो कैटेगरीज में जाके आपको चलना है मॉडल्स में। मॉडल्स में जाके सबसे पहले आप ये कैर फील्ड को स्लग फील्ड कर दें, तो स्लग फील्ड, ठीक है। एक चेंज ये करना है। दूसरा चेंज ये करना है कि जो कैटेगरीज वाला ऐप है उसके एडमिन में जाना है। कुछ कुछ चीज़ें आपको आ, करनी होती है जो बहुत ही स्पेसिफिक होती है, ये कांस्टेंट होती है जब भी आपको किसी चीज़ को प्री पॉपुलेट करना होता है। तो मैं ऐसे काम करूँगा, मैं बनाऊँगा कि कैटेगरी कैटेगरी एडमिन, एक मैंने क्लास बना ली यहाँ पे, ठीक है। अब इस क्लास इस क्लास में हम लोग इनहेरिट करेंगे एडमिन के मॉडल एडमिन को, ठीक है। एडमिन के मॉडल एडमिन को इसमें हम करेंगे, तो एडमिन तो हमारा पहले से इंपोर्ट हो रखा है, तो एडमिन डॉट मॉडल एडमिन, ठीक है, एडमिन डॉट मॉडल एडमिन। अब यहीं पे हमको प्री पॉपुलेट करना है, तो प्री पॉपुलेटेड फील्ड्स आपको दिख रही होगी। प्री पॉपुलेटेड फील्ड्स, इसका मतलब ये है कि आप किस चीज़ को जो है ऑटो फिल्ड करवाना चाहते हैं किस चीज़ से। तो मैं बोलूँगा ऐसे लिख दूँगा स्लग, और ये डिक्शनरी के तौर पे फिर मैं इसको ऐसे लिखूँगा, फिर एक टपल बनाऊँगा किस किस को ऑटो फिल करवाना है, किस किस की वैल्यू से। तो कैटेगरी अंडरस्कोर जो नेम है हमको उसके हिसाब से करवाना है, और उसके बाद एक कॉमा भी लगा दें, ठीक है, कॉमा भी लगा देना भाई, ये हम बताना चाह रहे हैं कि एक ही था इसमें, ठीक है। तो ये हमने एक डिक्शनरी बना ली स्लग, जो स्लग फील्ड होगा, ध्यान से देखो यहाँ पे, जो स्लग फील्ड होगा वो ऑटो फिल हो जाएगा कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है, जैसे सिंटैक्स के हिसाब से ये कुछ ऐसे चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आप यहाँ पर लिस्ट डिस्प्ले, आपने लास्ट वीडियो में तो देखा ही होगा लिस्ट डिस्प्ले का मतलब जो चीज़ डिस्प्ले करनी है हमको चीज़ें वो, तो हम कैटेगरी नेम करेंगे डिस्प्ले, तो कैटेगरी अंडरस्कोर नेम, फिर उसके बाद हम लोग स्लग करेंगे, तो स्लग, ठीक है, ये दो चीज़ें। और ये कैटेगरी एडमिन जो है इसको आप लोग यहाँ पे मेंशन कर लें, तो कैटेगरी एडमिन आपने इसको यहाँ पे लिख लिया, ठीक, कंट्रोल एस से सेव किया मैंने। सेव करते साथ जैसे मैं यहाँ पे चलूँगा और अब मैं चाहूँ तो किसी भी क्या कर सकता हूँ, चीज़ों को मैं ऐड करने लायक हो चुका हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आराम से आप ऐड कर सकता हूँ। कैटेगरी में जाता हूँ, मैं मान लो कुछ लिखता हूँ, मशीन, मशीन लिखा मैंने, ठीक है। तो देखो मशीन अपने आप टाइप हो गया है ना। देखो मैं कुछ भी लिखता जा रहा हूँ अपने आप टाइप होता जा रहा है। तो ये एक फ़ायदा है। ये आपके क्लाइंट कई बार ऐसे बोलेगा कि भाई ये क्लाइंट क्यों बोलेगा भाई, ये तो कॉमन सेंस है कि किसी कैटेगरी आपको स्टोर करनी है तो उसका यूआरएल आपका क्लाइंट थोड़ी बनाएगा, है ना। तो क्योंकि क्लाइंट तो एक नॉर्मल पर्सन होता है, इसलिए ये चीज़ जो है वो आपको पता होनी चाहिए। प्री पॉपुलेटेड लिस्ट बोलते हैं इसको, ठीक है। तो इस वीडियो में इतने, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।